वही मामले विवाद में दो पक्षों में खुनी शंगर्ष देखने को मिला है चेयर्मैन और पडोसी परिवार में जम कर लाठी डंडे चले है मारपीट में कई राउंड की फारिंग की गई वर्तमान चेयर्मैन समें दो लोग घाल हो गए है बुलावटी कोतवाली शेत्र का ये पूरा मामला है बड़ी और रहम जानकारी से आपको रूबरू कर आ रहा है चेयर्मैन और पडोसी परिवार में जम कर लाठी डेखने को मिली है बुलंद शेहर का ये पूरा मामला है मामली विवाद था जुसमें दो पक्षों में खूनी बिढ़नत देखने को मिली है तस्वीरे आपकी टीवी स्क्रीन पर बुलंद शेहर से जहां पर मामली विवाद के चलते दो पक्षों में खूनी संघर्ष हो गया वर्तमान चेर्मेन समेट दो लोग घाल हो गए वही तबाम जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समवादाता पुनी जुड़ चुके हैं पुनी बुलंद रहर से जो मामला सामने आया है मामली विवाद बताया जा रहा था ऐसे में इतना ये बड़ी घटना कैसे हो गई किस तरीके से ये फाइरिंग का मामला भी सामने जुड़ गया उसमें क्या कुछ पूरी वारदात है क्या कुछ ये पूरी घटना है पिल्कुल हो देखिए अगर बहतना की बात करें तो ये बुलंद शहर के गुलावथी इलाज़े का ये मामला है गुलावथी कच्रे का ये मामला है और जो बताया जा रहा है जो जानकर ही मिली है क्योंकि ये चुनाली चुनाव को लेकर के पूरा ठखला हुआ था ये लोग घाल है और एक यूबब के हाथ में भी गोली लगिया हलां कि पुलिस ये बता लिए कि तहरीर ले लिया अब मामला दाश कर लिया जल्भी जो आलोपी उनकी विक्रफ्ता रिकी जाए जी वही इस पूरे मामले में जो इस तरीके से किसी और के भी घाल हुनी की ख़बर सामने आई है क्या की जाएगी आगे किस तरीके से पूरी प्रक्रिया आगे बढ़ेगी देखे पुलिस के जो आला अधिकरी है उनकी वहां की पूरे मामले की बात की जाए तो जिस तरीके से मामले विवाद पर इतनी बड़ी इतना बड़ा खूनी शंगर्ष्ट देखने को मिला है इसको देखते हुए परिवार जनों की तरफ से क्या कुछ पृतिक्रिया सामने आई है बहुत बहुत शुक्रिया पुनीत इस तमाम जानकारी के लिए जानके से क्या अर्बज텐7 की के लिएhyd Review